Hello friends and welcome to my channel. मेरा नाम है kunal malhotra. इस चैनल पे मैं photography and video related videos बनाता हूँ और आज इस वीडियो से मैं एक नई सीरीज शुरू कर रहा हूँ जो है flash photography के बारे में। इस वीडियो में मैं थोड़ी बेसिक्स की बात करूँगा। आगे सीरीज़ में हम थोड़ा एडवांस जाएंगे, थोड़े एडवांस फीचर्स के बारे में बात करेंगे, प्रैक्टिकल बहुत चीज़ें हैं जो आने वाली हैं इस सीरीज़ में, तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। अगर आप भी इंटरेस्टेड हो do hit the like button and let's get started with this video. तो इससे पहले कि मैं स्टार्ट करूं कि हम flash photography क्यों करते हैं, इसके क्या फीचर्स हैं, क्या बेनिफिट्स हैं, हम एक्सटर्नल फ्लैश को यूज़ कब करते हैं, तो उसके लिए हमें पहले ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि हमारे DSLR mirrorless काफ़ी कैमरास में बिल्ट इन फ्लैश आता है। तो जब हमारे पास बिल्ट इन फ्लैश है तो हम एक्सटर्नल फ्लैश क्यों यूज़ करते हैं? एक बहुत सिंपल रीज़न है, वो है फ्लैश सिंक स्पीड। हर कैमरा की एक फ्लैश सिंक स्पीड होती है जो आप गूगल करोगे तो आपको इजीली मिल जाएगा। मैं एक एवरेज बताता हूँ, 1/200 ऑफ अ सेकेंड एवरेज होता है ऑलमोस्ट हर कैमरा में। अब ये फ्लैश सिंक स्पीड होता क्या है, जब आप अपने DSLR या कैमरा से फ़ोटो क्लिक कर रहे हो, आप कभी ये रियलाइज़ करना, जब आप कैमरा की सेटिंग्स एडजस्ट करोगे आप ये नोटिस करोगे जब आप built in popup flash use कर रहे हो आपकी शटर स्पीड 1/200 से फास्ट नहीं जाएगी। फास्ट मतलब 1/500, 1/1000, वहाँ आप जा ही नहीं पाओगे। उसका रीज़न है कि जो आपकी फ्लैश सिंक स्पीड है वो 1/200 है, वो उस पर सेट है, उससे ऊपर आप नहीं जा सकते। अब ये एक पहला रीज़न आता है कि हम एक्सटर्नल फ्लैश क्यों यूज़ करते हैं, अगर वो फ्लैश हाई सिंक स्पीड है। अब हाई सिंक स्पीड क्या होता है वो हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। उसके बाद सेकंड रीज़न आता है, जब आप बिल्ट इन फ्लैश यूज़ करते हो आप नोटिस करना वो एक ही एंगल पे है और बहुत छोटी सी लाइट होती है। अब वो इतनी छोटी सी लाइट है वो डायरेक्टली सब्जेक्ट के ऊपर जा रहा है, एक वो एकदम फ्लैट इमेज कर देता है, कुछ शैडोज नहीं बनती और बहुत हार्ड लाइट आती है, बहुत हॉट स्पॉट्स बन जाते हैं फेस पे, आपने कभी देखा होगा। तो ये कुछ मेजर रीजंस होते हैं कि हम एक्सटर्नल फ्लैश क्यों चूज करते हैं। अब हम बात कर रहे थे फ्लैश सिंक स्पीड की, वो क्या होता है और क्यों हमारा कैमरा उस फ्लैश सिंक स्पीड से फास्ट शटर स्पीड पे नहीं जा सकता। मैं आपको यहाँ एक सैंपल दिखाता हूँ। ये मैंने फ़ोटो क्लिक करी है जहाँ पे मेरा शटर स्पीड 1/200 से फास्ट है। अब आप नोटिस करोगे कि यहाँ पे थोड़ा एरिया ब्लैक है, या अगर और फास्ट जाते जाओगे तो पूरी इमेज ब्लैक होनी स्टार्ट हो जाएगी। इसका सबसे बड़ा रीज़न है कि जब आप शूट कर रहे हो तो आप फ्लैश सिंक स्पीड के अंदर शूट नहीं कर रहे, आप उसको एक्सीड कर रहे हो। अब इसके पीछे आपको सुनने में लगेगा टेक्निकल है, बट मैं बहुत ईजी वे में समझाता हूँ। जो आजकल हमारे कैमराज में शटर होता है तो वो कैसे फंक्शन करता है, एक शटर, जब आप शटर बटन प्रेस करते हो वो शटर ओपन होता है एंड ये वाला फॉलो करता है जब शटर बंद होता है।
तो आपकी जो सिंक स्पीड होती है वो इस हिसाब से होती है कि जब फ्लैश होगी, कैमरा वाली फ्लैश, तो वो इस हिसाब से होगी कि जब शटर ओपन हुआ एंड क्लोज हुआ है उतनी ड्यूरेशन में जब फ्लैश थ्रो होती है तो ये जो विंडो होता है, जो बेसिकली जब शटर ओपन होता है तो पूरा सेंसर आपका एक्सपोज्ड होता है लाइट से। तो शटर ओपन हुआ, अब ये पूरा सेंसर एक्सपोज्ड है और जैसे ही बंद हुआ तो सेंसर पे कुछ लाइट नहीं जा रहा। तो जैसे ही शटर ओपन होता है फ्लैश फायर होती है एंड शटर बंद हो जाता है। अगर इस स्पीड के अंदर, इस सिंक स्पीड के साथ आप शूट कर रहे हो, आपको कुछ इशू नहीं आएगा। जैसे ही आपका शटर स्पीड 1/200 से फास्ट होना स्टार्ट होता है, वहां पे प्रॉब्लम आनी स्टार्ट होती है। अब ऑब्वियसली आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि अगर ये फ्लैश सिंक स्पीड को अगर हम एक्सीड करते हैं तो हमारी इमेज में ब्लैक एरिया जो आता है उसको हम कैसे सही कर सकते हैं। इसी रीज़न की वजह से हम एक्सटर्नल फ्लैश में इन्वेस्ट करते हैं। अब यहाँ पे मेरे पास दो फ्लैशेस हैं, एक मैनुअल फ्लैश है नॉन HSS और ये वाली flash high sync speed flash है। अब जिस फ्लैश में हाई सिंक स्पीड नहीं है वो उसी फंडा पे चलेगा जो आपका फ्लैश सिंक स्पीड वाला था। इस नॉन HSS flash में अगर मैं शटर स्पीड 1/200 से ऊपर लेके जाता हूँ, नो मैटर what मेरे फोटो में ब्लैक एरिया आना स्टार्ट हो जाएगा और अगर मैं 1/2000 या 4000 पे चला गया तो पूरी इमेज ब्लैक आएगी। तो इस फ्लैश को हम क्यों यूज़ करते हैं? पहली चीज़, ये बहुत अफोर्डेबल फ्लैश है, 1800-2000 रुपये की। इसमें आपको हाई सिंक स्पीड नहीं मिलता, बट आप 1/200 या उससे स्लो शटर स्पीड यूज़ कर रहे हो तब आप इस फ्लैश को सही से यूज़ कर सकते हो। अगर आपका यूज़ है 1/200 से फास्ट जाने का, वहाँ पे हम यूज़ करते हैं HSS flash. तो हाई सिंक स्पीड एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो आप यूज़ कर सकते हो फ्लैश सिंक स्पीड को ओवरकम करने के लिए। अब अगर आपके पास HSS flash है, आप 1/2000 की शटर स्पीड पे भी आउटडोर कहीं भी शूट कर सकते हो और आपके फोटो में वो ब्लैक बार्स या पूरी इमेज ब्लैक नहीं आएगी। तो ये था बेसिक फंडा कि हम एक्सटर्नल फ्लैश क्यों यूज़ करते हैं। एक नेक्स्ट बहुत बड़ा रीज़न है कि जब आप कैमरा पॉपअप फ्लैश यूज़ करते हो उसमें आप एंगल सेट नहीं कर सकते, आपके एक डिफाइंड एंगल पे फ्लैश है। अब एक्सटर्नल फ्लैश में मुझे क्या बेनिफिट मिलता है? सबसे पहली चीज़, बाय डिफ़ॉल्ट मैं इसको डायरेक्टली सब्जेक्ट के ऊपर थ्रो कर सकता हूँ, मैं बाउंस करा सकता हूँ फ्लैश को ऊपर से, मैं इसको डायरेक्शन दे सकता हूँ कि अगर मेरे को साइड से बाउंस कराना है ताकि इधर से बाउंस रिफ्लेक्ट होके आए या बाउंस होके आए जो फ्लैश है। तो ये कुछ मेजर रीजंस है कि हम एक्सटर्नल फ्लैश क्यों यूज़ करते हैं। उसके बाद एक बहुत बड़ा यूज़ एक्सटर्नल फ्लैश का होता है कि आप उसको वायरलेसली यूज़ कर सकते हो। मतलब ज़रूरी नहीं है मैं हमेशा फ्लैश को कैमरा के ऊपर लगा के शूट करूं। अगर मैं यहाँ से कैमरा से शूट कर रहा हूँ, मैं इस फ्लैश को ऐसे पकड़ के भी शूट कर सकता हूँ, सब्जेक्ट के पीछे रख सकता हूँ, कहीं भी फ्लैश को मैं ले जा सकता हूँ। बट एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, अगर आप ऑफ camera flash को यूज़ कर रहे हो, एक ऑप्शन है आप इस ट्रिगर को यूज़ करो, तो ये वाला जो ट्रिगर है मेरा कैमरा के ऊपर जाएगा। इस फ्लैश में बिल्ट इन रिसीवर है तो ये आपस में कम्युनिकेट कर लेते हैं। सिंपली ये कैमरा के ऊपर जाएगा और ये फ्लैश मैं कहीं भी हाथ में पकड़ के शूट करना स्टार्ट कर सकता हूँ। इसका फ़ायदा क्या है, अभी यहाँ वीडियो देख रहे हो, लाइट मेरी साइड में है, तो आप देख रहे हो कि कैसा एक ड्रामेटिक लाइट आ रहा है, एक डायरेक्शनल लाइट है। ये बेनिफिट होता है ऑफ camera flash को यूज़ करने का। तो ये एक मेथड है। दूसरा मेथड होता है कि कहीं फ्लैशेस में बिल्ट इन रिसीवर नहीं होता, तो आपको ट्रांसमीटर और रिसीवर अलग से किट आती है, वो अभी मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, बट बेसिकली आप किसी भी फ्लैश को वायरलेसली जुगाड़ करके या अगर उसमें अवेलेबल है आप इसको यूज़ कर सकते हो। अब इस वीडियो का लास्ट पॉइंट जो मैं कवर करना चाहूँगा वो है स्लेव मोड। स्लेव मोड एक बहुत इंटरेस्टिंग फीचर है। अगर आप ऑफ camera flash यूज़ करना चाह रहे हो, आपके पास ट्रिगर नहीं है या आपको नहीं इन्वेस्ट करना, ऑलमोस्ट हर फ्लैश में एक स्लेव मोड होता है, अगर आप उसको एनेबल करते हो। अब ये कैसे चलता है, अगर आपके पास कोई दूसरी फ्लैश है, एक एग्जाम्पल लेते हैं, उस फ्लैश से या कैमरा की जो पॉपअप फ्लैश है उसको जब आप क्लिक करोगे, जब वो फ्लैश पॉप होगी तो ये ऑटोमेटिकली इसका सेंसर डिटेक्ट कर लेगा यहाँ से और वो फ्लैश फायर कर देगा विदाउट एनी रिसीवर और ट्रांसमीटर। तो ये स्लेव मोड का एक बेनिफिट है कि अगर आप वायरलेस या ऑफ camera flash यूज़ करना चाह रहे हो, आपके पास ट्रिगर रिसीवर नहीं है, स्लेव मोड पे डालो फ्लैश को, कैमरा की पॉपअप फ्लैश ऑन कर लो, उससे जब आप शूट करोगे तो हो सकता है एक लाइट यहाँ से आ रही है, इस फ्लैश को मैंने यहाँ रख दिया, तो जब मैं क्लिक करूँगा कैमरा की फ्लैश आएगी और दूसरी मेरी इधर से फ्लैश आएगी। तो स्लेव मोड का बहुत सही बेनिफिट है, ऑलमोस्ट हर फ्लैश में मिल जाता है। तो ये कुछ बेसिक्स था flash photography का कि हम जो बिल्ट इन फ्लैश है उसके ऊपर या उसको हम अपग्रेड करके या उसको हम क्यों इग्नोर करते हैं और क्यों हम एक एक्सटर्नल फ्लैश यूज़ करना स्टार्ट करते हैं। ये बहुत बेसिक था। नेक्स्ट कुछ वीडियोस हैं, हम धीरे धीरे एडवांस लेवल पे जाएंगे। और हाँ, एक और चीज़, अभी मैं रिसेंटली ऑनलाइन कोर्सेज स्टार्ट कर रहा हूँ, उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ चेक कर लेना। एडिटिंग एंड फोटोग्राफी दोनों के कोर्सेज हैं हिंदी में। अगर ये सीरीज़ आपको इंटरेस्टिंग लगी, ये video specially, do hit the like button, comment करके मेरे को बताना। I love to know your views. हम मिलते हैं आगे इसी तरह इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में। तब तक take care and keep clicking.